महाराष्ट्र में महायुति के बीच महादरार आती दिख रही है। दरअसल जहां अब तक नवाब मलिक को लेकर BJP पार्टी अजीत पवार की गुट से नाराज चल रही थी, वहीं अब एक और खबर, दरार की खबर कहें कि वो महायुति के भीतर एकनाथ शिंदे और अजीत पवार की पार्टी के भीतर से सामने आ रही है। दरअसल पूरा मामला ये है कि जिस दो सीटों से महागठबंधन ने अजीत पवार के कैंडिडेट्स को उतारा था, उसी जगह पर एकनाथ शिंदे ने अपने कैंडिडेट्स को उतार दिया है। यानी आप समझिए, महायुति को जहां महाविकास अघाड़ी के कैंडिडेट से लड़ना था, वहां पर अब एकनाथ शिंदे जो कि महायुति का हिस्सा है, वहीं अजीत पवार जो महायुति का हिस्सा है, इन दोनों ही पार्टियों के मुखियाओं के जो है उनके कैंडिडेट जो है अब आमने सामने लड़ते हुए नजर आएंगे। हालांकि देखिए, कल नामांकन की आखिरी तारीख थी और 4 नवंबर को नामांकन वापस लेने की तारीख है, लेकिन अब क्या ये दोनों ही पीछे हटते हुए नजर आएंगे? ये दोनों, इन दोनों में से कोई अपने कैंडिडेट्स का नामांकन वापस लेता है, ये बड़ा सवाल है। इस बीच में जिस सीट पर बड़े ही फिल्मी स्टाइल में एकनाथ शिंदे ने अपने कैंडिडेट्स का नामांकन भरवाया है, वो भी मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से हेलीकॉप्टर से लैंडिंग होती है, एबी फॉर्म लाए जाते हैं और किस तरीके से वो कैंडिडेट्स इन दो सीटों पर अपने फॉर्म्स को भरते हैं। तो आप पहले खबर देखिए। महागठबंधन में असमंजस, शिंदे सेना और अजीत पवार के गुट के उम्मीदवार दो जगहों पर आमने सामने आए। आवेदन जमा करने के आखिरी दिन ही शिंदे सेना ने डिंडोरी और देवलाली सीटों के लिए उम्मीदवारों की घोषणा की और उन्हें एबी फॉर्म दिए। इसलिए यहां पहले से ही घोषित हो चुके एनसीपी और अजीत पवार गुट के उम्मीदवार मुश्किल में पड़ गए हैं। डिंडोरी और देवलाली का सीट महागठबंधन की ओर से एनसीपी अजीत पवार को दी गई थी, इसलिए एनसीपी ने मौजूदा विधायक नरहरि जिरवाल और सरोज अहिरे को उम्मीदवार बनाया। इन दोनों उम्मीदवारों ने अपना नामांकन पत्र भी दाखिल किया। मंगलवार को शिंदे सेना ने डिंडोरी और देवलाली से धनराज महाले और राजश्री अहिरवार को एक बार एबी फॉर्म दे दिया। फिर उसके बाद जैसे ही घेरघई में इन दोनों उम्मीदवारों ने नामांकन पत्र दाखिल किया और उसके बाद अब निर्वाचन क्षेत्र में महायुति के दो उम्मीदवार एक दूसरे के सामने आ गए हैं। इसलिए पीछे हटने तक क्या होता है, वास्तव में कौन मैदान में रहता है, अब इस पर निगाहें सबकी टिकी हुई हैं। देखिए कितनी दिलचस्प स्थिति आ गई है, जहां दोनों ही पार्टियों को महाविकास अघाड़ी से लड़ना था, महाविकास अघाड़ी के कैंडिडेट से लड़ना था, इन दोनों ने ही अपने लिए किस तरीके की मुश्किलें, एक तरीके से कहें या महायुति के लिए मुश्किलें खड़ी कर दी हैं कि अपने अपने कैंडिडेट्स को यहां से उतार दिया है।
अब सबसे बड़ी चीज देखिए और दिलचस्प मोड़ देखिए किस तरीके से यहाँ पर एकनाथ शिंदे ने एबी फॉर्म को हेलीकॉप्टर के जरिए भिजवाया था। किस तरीके से फिल्मी स्टाइल में ये पूरा नामांकन आखिरी और एंड मौके पर भरा गया है, वो भी जरा देखिए। नामांकन दाखिल करने के दिन बहुत सी नाटकीय घटनाएं हुई। शिंदे सेना ने जिले से दो एबी फॉर्म के लिए एक विशेष विमान भेजा और धनराज महाले ने औजर हवाई अड्डे पर ही एक फॉर्म दिया, जबकि पार्टी सचिव भाऊ साहेब चौधरी दूसरा फॉर्म देने के लिए शहर के भरत नगर पहुंचे और एबी फॉर्म को राजश्री अहिरवार के आवेदन के साथ संलग्न किया। नामांकन दाखिल करने के अंतिम तिथि से तीन मिनट पहले, पूरे तीन मिनट पहले तक ये नामांकन फॉर्म उनको दिया गया और फिर ये नामांकन फॉर्म उन्होंने भरा। अब से देखिए किस तरीके से महायुति में जहां एक तरफ अजीत पवार और शिंदे की जो पार्टी है वो आमने सामने आ गई है, वहीं किस तरीके से नवाब मलिक को लेकर BJP पार्टी और अजीत पवार गुट आमने सामने आ गया है। वहीं देखिए ये पूरा का पूरा आप जिस तरीके की स्थिति देख रहे हैं, ये स्थिति यहीं तक सीमित नहीं हो जाती है कि अजीत पवार गुट के नेता और शिंदे गुट के नेता आमने सामने आ जाएंगे, नहीं, बल्कि और भी ज़्यादा, इससे भी ज़्यादा अगर आप गहराई में महाराष्ट्र के चुनावों को देखेंगे तो महायुति के भीतर किस तरीके से नेता एक दूसरे के सामने आ गए हैं, बगावती सुर तेज हो गए, नेता पार्टी को छोड़कर निर्दलीय चुनाव में उतरने का ऐलान कर दे रहे हैं, पार्टी की मुश्किलें बढ़ा रहे हैं। वहीं अब खबर ये भी आई है कि एक स्थानीय नेता BJP के थे जिनका नाम नेता अतुल शाह है, उन्होंने मुंबई शहर की मुंबा देवी सीट से अपना नामांकन दाखिल किया, जहां पार्टी की राष्ट्रीय प्रवक्ता शाइना एनसी सहयोगी शिवसेना की आधिकारिक उम्मीदवार हैं और पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के नेतृत्व वाली शिवसेना यूबीटी ने मध्य महाराष्ट्र के औरंगाबाद सेंट्रल निर्वाचन क्षेत्र से किशन चंद तनवानी की को उम्मीदवार बनाया है। और यहां पर तनवानी ने अपनी उम्मीदवार वापस ले ली और ठाकरे के प्रतिद्वंदी एवं मुख्यमंत्री शिंदे के नेतृत्व वाली शिवसेना के उम्मीदवार प्रदीप जायसवाल को समर्थन दे दिया है। तो अब आप ये स्थिति देख सकते हैं कि किस तरीके से महाराष्ट्र के अंदर महाविकास अघाड़ी में भी बहुत सी उथल-पुथल की खबरें सामने आ रही है, लेकिन महायुति के भीतर तो देखिए किस तरीके से कौन सा एंगल बन रहा है, कौन किसके विरोध में खड़ा हो रहा है, अपनी पार्टी के विरोध में ही नेता जाकर खड़े हो जा रहे हैं। ये बड़ी असमंजस की स्थिति बनी हुई है। जहां एक तरफ नवाब मलिक को ही देख लीजिए, नवाब मलिक के फेवर में अजीत पवार की पार्टी है और उनको नापसंद करने वाली पार्टी BJP पार्टी है। BJP पार्टी का कहना है कि जो नवाब मलिक हैं उनके दाऊद से लिंक है। अब ऐसे में BJP पार्टी अपना स्टैंड रख रही है कि हम ऐसे कैंडिडेट को समर्थन बिल्कुल नहीं करेंगे। नवाब मलिक की बेटी सना मलिक को भी स्वरा भास्कर के पति के सामने उतारा गया है अड़ू नगर की सीट से, जहां पर फहद जो है वो सना मलिक के सामने लड़ते हुए आएंगे। हालांकि BJP ने ये कह दिया है कि हमें सना मलिक से दिक्कत नहीं है, लेकिन उनके पिताजी से हमको दिक्कत है क्योंकि वो दाऊद से उनके लिंक है, इस वजह से हम ऐसे कैंडिडेट का समर्थन नहीं करेंगे। मतलब आप पिताजी जो उनके हैं और जो आप यहाँ पर आप देखिए किस तरीके से जो नवाब मलिक हैं उनका समर्थन BJP पार्टी नहीं कर रही है और सना मलिक का समर्थन BJP पार्टी कर रही है। अब ऐसे में जो इन अजीत पवार और जो BJP पार्टी के कैंडिडेट से जमीनी स्तर पर तो अब खबर ये भी आ रही है कि ये दोनों ही पार्टियों के कई लोग जो है वो एक दूसरे के लिए प्रचार करने की भी मनाही कर रहे हैं। किस तरीके की स्थिति धरातल पर आ गई है कि महायुति के भीतर ही महायुति के नेता जो है अपनी अलग-अलग पार्टियों के लिए चुनाव प्रचार करने के लिए भी मना ही कर रहे हैं और स्थिति किस तरीके से बिगड़ती जा रही है महाराष्ट्र में, अब ये किसी से छिपी हुई नहीं है। लाख इस चीज़ों को ढकने की कोशिश की जा रही है, भले ही अमित शाह बार बार ये कह दे कि बगावत को संभाला जाए, ये किया जाए, वो किया जाए, ऐसा कुछ भी होता नजर नहीं आ रहा। और ऐसी स्थिति झारखंड के अंदर भी देखने को मिल रही है। झारखंड में भी आए दिन देख रहे हैं कि किस तरीके से नेता जो है वो बगावती होते जा रहे हैं और फिर निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान कर रहे हैं और बार बार BJP पे ये आरोप लगाए जा रहे हैं कि BJP पार्टी या तो परिवारवादी नीति पर चल रही है या फिर जो ज्यादा अमीर कैंडिडेट्स हैं उनको टिकट दिए जा, दिए जा रहे हैं, या फिर जो दूसरी पार्टी से लाए गए नेता है जिनको लालच देकर पार्टी के अंदर लाया गया उनको चुनाव लड़ने के लिए मौका दिया जा रहा है। और जो BJP के अंदर पिछले कई कई सालों से लोग कार्यकर्ता मेहनत कर रहे हैं, जो नेता मेहनत कर रहे हैं, उनको दरकिनार किया जा रहा है। मतलब आप स्थिति देखिए महाराष्ट्र चुनाव से पहले किस तरीके की स्थिति जो है वो सामने आ गई है और जैसे जैसे दिन घट रहे हैं वैसे वैसे इन ये खबरें आप एक तरीके से देखें कि किस तरीके से इनकी भरमार आ रही है। मुझे तो लगता है कि अगर मैं इस छोटी सी वीडियो में आपको बताने जाऊंगी कि कौन-कौन से कहां-कहां से नेता बगावती हो रहे हैं तो ये 9-10 मिनट से ज़्यादा की एक लंबी चौड़ी वीडियो बन सकती है, कहां-कहां पे नेता नाराज चल रहे हैं। तो आप इसी बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि महाराष्ट्र में महायुति की स्थिति किस तरीके की होने वाली है। भले ही हरियाणा के चुनावों को के बाद जो है वो BJP पार्टी बड़े ही कॉन्फिडेंस में आ गई है, तो कहीं कॉन्फिडेंस जो है वो उसका ओवर कॉन्फिडेंस बन के महायुति के लिए महाराष्ट्र में बड़ा नुकसान न पहुंचा दे। बहरहाल आप लोग इस बारे में क्या कुछ कहेंगे नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और ऐसी अपडेट से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए online news Bharat. मैं आपके साथ शालिनी, धन्यवाद।